नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का आप लोगों के अपने चैनल उत्तर पाठशाला में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड पुलिस भर्ती 2021 के बारे में, यानी कि उत्तराखंड पुलिस द्वारा जो नौ सौ छियानबे पदों के लिए जो विज्ञप्ति जारी की गई है उसके बारे में दोस्तों हम संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो में हम इस बारे में भी चर्चा करेंगे कि यह जो नौ सौ छियानबे पदों की विज्ञप्ति निकाली गई है इसका आने वाली उत्तराखंड पुलिस की भर्ती पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो दोस्तों आप यह वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये न्यूज हेडलाइन देखिए जिसमें कहा गया है कि पुलिस विभाग की तरफ से एक बड़ी खबर देखने को मिल रही है जिसमें नौ सौ छियानबे पदों हेतु विज्ञप्ति जारी करके ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, उत्तराखंड पुलिस के ऑफिशियल पेज से पोस्ट किया गया है कि पुलिस मुख्यालय उत्तराखंड द्वारा नागरिक पुलिस, अभिसूचना, सशस्त्र पुलिस, पीएसी एवं आईआरबी संवर्ग के कर्मियों की रैंकर्स उप निरीक्षक एवं प्रांतीय योग्यता परीक्षा पदोन्नति परीक्षा के कुल नौ सौ छियानबे पदों हेतु विज्ञप्ति जारी कर आवेदन पत्र ऑनलाइन आमंत्रित किए गए हैं दोस्तों। तो दोस्तों यह जो नौ सौ छियानबे पदों हेतु विज्ञप्ति निकाली गई है, वर्तमान में जो उत्तराखंड पुलिस में तैनात पुलिसकर्मी हैं उनकी पदोन्नति परीक्षा के लिए विज्ञप्ति निकाली गई है दोस्तों। तो दोस्तों जो यह परीक्षा के लिए विज्ञप्ति है यह सिर्फ वही लोग भर सकते हैं जो उत्तराखंड में पुलिस में भर्ती हैं और उन्हें भर्ती हुए पाँच साल हो गए हैं, तो वह यह परीक्षा देकर अपने पद को बढ़ा सकते हैं, यानी कि अपनी पदोन्नति करा सकते हैं। मान लीजिए कोई अभी कांस्टेबल के पद पर है और उसे कांस्टेबल के पद पर पाँच साल भर्ती हुए हो गए हैं, तो वह यह भर्ती परीक्षा देकर अपने पदोन्नति करा सकता है। तो कांस्टेबल से अगर वो परीक्षा पास करा लेता है दोस्तों तो वह सीधे एसआई या हेड कांस्टेबल के पद पर जा सकता है। अब दोस्तों बाकी लोगों को निराश होने की जरूरत नहीं है दोस्तों कि ज-, क्योंकि आगे की हम वीडियो में बात करेंगे दोस्तों, यह जो विज्ञप्ति है इसका जो आने वाली पुलिस भर्ती है, जैसा आप लोगों को पता है दोस्तों 2013-14 से उत्तराखंड में किसी भी प्रकार की कोई भी पुलिस भर्ती नहीं आई है, तो उस पर इस पुलिस भर्ती का क्या प्रभाव पड़ेगा हम आगे आने वाली वीडियो में इसमें बात करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो में हमारे साथ बने रहिए दोस्तों। अभी बात करते हैं इसके बारे में, तो यह जो विज्ञप्ति है दोस्तों इसके ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि बताई गई है वह बताई गई है 27 जनवरी 2021 शाम पाँच बजे तक। जो भी पुलिसकर्मी इसको भरना चाहता है वो 27 जनवरी शाम पाँच बजे तक इसको भर सकता है दोस्तों। और जो ये परीक्षा है दोस्तों लिखित रूप की परीक्षा है, जिसकी जो पेपर है दोस्तों 21 फरवरी 2021 को कराने की संभावित तिथि इसमें बताई गई है, यानी कि 27 जनवरी को इसका लास्ट डेट है दोस्तों फॉर्म भरने की, और जो इसकी एग्जाम डेट है वो कितनी है दोस्तों 21 फरवरी 2021 को यह एग्जाम हो जाएगा। अब बात करें इसके जो पद हैं उसके बारे में, तो फर्स्ट में रैंकर उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस और अभिसूचना यानी कि एलआईयू वाले के लिए जो पद हैं उसमें इकसठ पद हैं, जिसमें से 36 नागरिक पुलिस के लिए और 25 अभिसूचना यानी कि एलआईयू वालों के लिए 25 पद हैं। और दूसरी जो इसमें बात की गई है वो की गई है प्लाटून कमांडर पीएसी के लिए 77 पद दिए गए हैं, मुख्य आरक्षी नागरिक पुलिस और अभिसूचना के लिए तीन सौ चौरानवे पद दिए गए हैं दोस्तों इसमें, जिसमें 231 पुरुषों के लिए और 28 महिलाओं के लिए और 135 अभिसूचना वालों के लिए इसमें आरक्षित किए गए हैं दोस्तों।
जो अगले पद हैं दोस्तों उसमें मुख्य आरक्षी सशस्त्र पुलिस के लिए पद दिए गए हैं, जिसमें 215 पद हैं और जो अंतिम पद है दोस्तों वो है मुख्य आरक्षी पीएसी और आईआरबी के लिए दो सौ उनपचास पद, जिसमें से दो सौ सैंतीस पुरुषों के लिए और 12 पद महिलाओं के लिए दिए गए हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोगों में से कोई वर्तमान में उत्तराखंड पुलिस में तैनात है और इस भर्ती परीक्षा के लिए आवेदन करना चाहता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है दोस्तों, जिसमें क्लिक करके आप इस भर्ती परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। और जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे दोस्तों, एक ऐसा इंटरफेस आप लोगों के सामने खुल के आएगा दोस्तों। चूंकि ये जो भर्ती प्रक्रिया है दोस्तों वो यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा की जा रही है, तो सबसे पहले आपको दोस्तों यूके ट्रिपल एस सी की साइट पर रजिस्टर होना पड़ता है। तो इसके लिए आपको इसमें दो टैब मिलेंगे दोस्तों, एक है न्यू रजिस्ट्रेशन, एक है ऑलरेडी रजिस्टर्ड। यानी कि अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं यूके ट्रिपल एस सी की साइट पे तो आप इस टैब पे दबाकर अपनी भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन को भर सकते हैं। अगर आप अभी तक आपने यूके ट्रिपल एस सी की साइट पर रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन करके अपनी भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन को आगे बढ़ा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस पदोन्नति परीक्षा का आने वाले उत्तराखंड की जो पुलिस भर्ती है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों को पता है, उत्तराखंड में 2013-14 के बाद से पुलिस भर्ती नहीं आई है, जिसके जवाब में उत्तराखंड के डीजीपी अशोक कुमार ने कहा था कि जो पदोन्नति प्रक्रिया है उसके पूर्ण ना होने के कारण हम उत्तराखंड में पुलिस भर्ती नहीं ला पा रहे हैं। तो यदि दोस्तों यह पदोन्नति परीक्षा है संपूर्ण हो जाती है और 21 फरवरी को इसका पेपर हो जाता है तो मोस्ट प्रोबेबल है कि 21 फरवरी के बाद से यानी कि मार्च फर्स्ट पे उत्तराखंड पुलिस भर्ती के लिए विज्ञप्ति को जारी किया जा सकता है दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि इस न्यूज कटिंग में आप देख सकते हैं, उत्तराखंड में मार्च में शुरू होगी पुलिस भर्ती, यानी कि 21 फरवरी को अगर पेपर हो जाता है या पदोन्नति परीक्षा हो जाती है तो उसके बाद दोस्तों उत्तराखंड की जो पुलिस भर्ती है उसके लिए 95% मोस्ट प्रोबेबल चांस ये बन सकते हैं कि विज्ञप्ति जरूर निकल जाएगी अगर 21 फरवरी को यह पदोन्नति परीक्षा संपूर्ण हो जाती है और उसके बाद 1900 पदों के लिए विज्ञप्ति को फिर से जारी किया जा सकता है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल उत्तर पाठशाला को सब्सक्राइब कीजिए। आप उत्तर पाठशाला को दोस्तों सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं, जिसके लिंक आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे दोस्तों। और दोस्तों अगर आप मुझे पर्सनली फॉलो करना चाहते हैं तो ये सभी मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं जिस पे जाके आप मुझे पर्सनली फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपका किसी भी प्रकार के डाउट हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भी मैसेज करके उन डाउटों को क्लियर कर सकते हैं दोस्तों। That's all for today, thank you, till next video.